वेलकम तो मैचैनल हिस्ट्रे डीमर तोड़ेवी आर मेकिंग वीडियो अन्ट्री हिस्टोरिक पीडियोड पालियोलिथिक एज पार्ट ओन टीक है आज हम लोग आरेस सर्मा का पार्ट ओन बनाएंगे वीडियो हुमान इभूलूशन दे ओल्ड स्टोन एज थीक है बहुत और तेन दिन तक हम लोग आरेस सरमा की भूख से एट आरेस सरमा के फिर १ूर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं human evolution दा old stone is Bible time के बारे में पढ़ेंगे और उस टाइम में कौन सा स्पेसीज डिबलोप्त हुआ था और आर्ट का डियूरेशन टाइम पीरियड कब क्रियेट हुआ था उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे देखते हैं हम लोग ठीक है human evolution the old stone age कैसे स्टाट हो रहा है देखो African ancestors of human beings जो हम लोग human beings है अभी तो उसके African ancestors बोला जाता है कि जो पहला spaces जो आया था human beings का पहला spaces वो आफरीका में दिखा गया था तो इसलिए बोला जाता है आज का जो human beings है human beings का जो ancient African ancestors थे पहले उनके बारे में देखते हैं पहला हम लोग देखेंगे यहां देखो the art is over 46 hundred million years old जो हमारा अभी का art है वो 46 hundred million years old है the evolution of its crust shows four stages जो आथ का जो evolution हुआ था ओफोर स्टेजेस में हुआ था मतलब उसका जो crush जो है इसका four stages दिखाया था जो last four stage है उसका नाम है quarter nari तो quarter nari बोला जाता है तो इस मतलब यह पूरा period है जो crushed है उसका जो time period को पूरा दो मनले two two parts में हम लोग डिभाइज जब करेंगे तो देखते हैं इस डिभाइड़ इंटो two epochs called Pleistocene Age जो बोलते है आइस एज अन होलो सीन पोस्ट आइस एज तो और भी बहुत सारा पीरियोड से आपको पता है कि पालियो जोईक पीरियोड मेशो जोईक पीरियोड नियो जोईक पीरियोड पीरियोड अन प्लेश्टोसीन एज तो हम लोग यह तो बहुत सारा पीरियोड से बहुत सारे बुक्स में बहुत टाइप्स का मेंसन किया गया है डिभाइड किया बट हम लोग आरे सर्मा की बुक में देखेंगे तो इसको टू टाइस में वोग डिबाइट किये हैं कैसे जैसे की प्लेश्टोसीन एज, आइस एज अन होलोसीन एज जो की पोस्ट आइस एज तो फीर हम लोग यहां पर देखते हैं जो टाइम पीरिएट था कब से कौन सा पीरिएट कब तक लास्टिंग था और जो लास्ट किया था तो उसके बारे में यहां पर है फिर्स एपोक लास्टेट फ्हों मिलियोन बीस सी टू इन में था बीज़ाइट से लेकर 12000 बीस तक एगजिश्ट केया था जो फिर्स एपोक जो था और सेके पीरोड जो था सेकेंड पीड़ बिगान इन अबाउट 12,000 बीसी टू कंटीनियस मने कंटीन्यूस टू दीज देस मतलब अभी तक ओ चालू है मतलब पूरा डिभाइट किये है तो दो भाग में जो की एक जो था वो पहला 1 मिलियन से स्टार्ट होकर 12,000 बीसी तक एक्जिस्ट किया था फिर दूसरा वाला जो 12,000 से स्टार्ट होकर अभी तक कंटीनियू है फिर दो लाइब बिगान ऑन आर्थ अराउंड मतलब जो इसका पीरियोड था यहां पे देखो जो आर्थ का पीरियोड था 4600 मिलियन यह ओल्ड लेकिन यहां पे दिया है कि हुमान बिंग्स का 3500 मिलियोड डेखो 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 डेख यहां पर देखो, several types of humans called hominids, different types के जो humans को बोला जाता है, hominids lived in southern and eastern Africa about 6 million years ago, तो 1 million से start हुआ था, तो 6 million years ago, कुछ humans के बारे में पता चल रहा है कि वो लोग southern and eastern Africa में वो लोग लिप कर रहा है थे, फिर और एक दिखते हैं, the birth of the creature called astralopithagus was the most momentous step in the evolution of human line, जो human being का development हुआ, तो उसका जो पहला जो creature था, पहला species था, उसका नामे astralopithagus जो की आपरिका में developed हुआ था, फिर उसके बाद है, astralopithagus is a term that originated in Latin and means southern ape, मतलब उसको बोलता है कि, बोला जाता है कि southern ape की जैसे, मतलब southern ape उनको बोला जाता है, फिर और एक देखते हैं हाँ पर, the astralopithagus was marked by some elements found in other living beings, जो astralopithagus के अंदर जो elements देखा जा रहा है, तो other living beings के अंदर भी वो मिल रहा है, उनका नाम है homos और homos human beings, तो ए जो human beings अभी है, इनके जो astralopithagus के अंदर जो दिखा जा रहा है, तो उनका जो characteristics, जो elements उनके अंदर पाया गया था, वो हमारे जो अभी के humans से उनके अंदर से भी ओचिछ मिल रहा है, फिर the first important homo और human was homo hobilis, जो first बाला जो human जो बोलते हैं कि the first important homo और human जो था, वो होता है homo hobilis found in eastern and southern Africa about 2 से लेकर 1.5 million years ago, वो मिला था उसका spaces, फिर देखते हैं homo hobilis means a handy और skillful man, एक्जाम में ऐसा पढ़ता है कि homo hobilis किसे बोलते हैं, उसके बाद देखते हैं यापर, the first real human broke stone into pieces and serpent of pieces to use as tools, कौन? ऐसा भी एक्जाम में पढ़ता है कि homo hobilis का जो काम क्या था, the first, the first real human human उन्या बोले जाता है, जो कि stones को pieces करके, उसको serpent करके, बहुत सरा tools बनाए थे, the second important step is the appearance of homo erectus, पहला जो homo hobilis गए, वो तो पहले तो ऑस्ट्रल पिथागस, ईजिप्ट पिथागस, वो सब बहुत सारे थे, वो अलग spaces सब थे, लेकिन अभी का जो हम लोग जो developed spaces थे, homo hobilis, homo hobilis के बाद जो second appearance हुआ, उसका हो नाम होता है, homo erectus and means an erect of, erect or upright man, जो कि पूरा सीधे खड़े होने बाले इंसान पैदा हो गए, तो उनको बोलते है, homo erectus, it is believed that homo erectus people discovered how to make an unused fire, जो fire का जो discovery फर्स्ट जहां पे हुआ था, वो लोग उसको बोला जाता है कि homo erectus people ही इसको discover किये थे fire, क्योंकि वो लोग wise man थे, upright man थे, उनका दिमाग तब थोड़ा बहुत कुछ development उनका हो गया था, तो वो लोग क्या के ना, fire को invention किये थे, फिर the third step, जो है, the third step marked the emergence of homo sapiens, तब homo hovelis, इसके बाद homo erectus, उसके बाद homo sapiens, which means wise man, our own species evolved from homo sapiens, जो अभी हमारा जो species है, हमारा species भी homo sapiens से ही develop हुआ था, तो यह homo sapiens से ही develop हुआ है, और homo sapiens ही हमको homo sapiens अन sapiens बोला जाता है, इठाद है short body, इनका जो characteristic है, उनका है short body, and very narrow forehead, but its brain case measured, about 1200 to 1800 cubic centimeter, तो उनका जो brain का size है, वो है 1200 से लेकर 1800 cubic centimeter तक है, फिर देखते हैं, और एक फूल फ्लेस्ट modern म्यान called homo sapiens अन sapiens, sapiens अन sapiens is traceable to about 115,000 years ago, यह जो देखा गए थे, 115,000 years ago इन लोगों का species बिला था, in southern Africa, in the late stone age called upper paleolithic age, exam में ऐसे पढ़ता है कि homo sapiens अन sapiens कौन सा पीरेड में developed किये थे, तो इन लोगों को कब developed किये थे, upper paleolithic age में, तो paleolithic age is divided into three parts, lower paleolithic, middle paleolithic, and upper paleolithic, it was the last age and last phase where the homo sapiens and sapiens developed and originated, then हम लोगों को और देखते हैं, फिर देखते हैं कि देखो, सबको पता है, बहुत सारा species developed हुआ था, जो कि outside India, तो लेकिन हमारा जो इंडिया में जो species मिला था, उसके बारे में हम लोग थोड़ा पढ़ते हैं, आरे सर्मा की बुक से, अरली म्यान इन इंडिया, तो यहां पे हैं, देखो, अरलीश्ट कूल फसिल्स, जो स्कूल का जो फसिल, कुछ फसिल स्कूल फसिल्स मिला था, जो कि हब बिन फाउन्द इन सीवालिक हील्स, एक्जाम में पढ़ता है कि सीवालिक हील्स, जो covering इंडिया पकिस्तन एरिया लगा के जो सिवालिक हिल्स है वहां से कौन सा फसिल्स मिला था the schools appear the patwar plateau in Punjab प्रोबिन्स और पकिस्तन which developed on the sandstone sandstone में मिला था और पकिस्तन एरिया जो सिवालिक covering इंडिया पकिस्तन एरिया और जो था कुछ स्कूल मिला था कहां पर patwar plateau में इन पंजाब प्रोबिन्स का और जो पकिस्तन में भी कुछ पंजाब है तो उस एरिया में कुछ मिला था तो उसके बारे में है these schools are called जो ओजो schools मिला था सिवालिक हिल्स के पास से उसका नाम था पिथागस और सिभा पितागस देखो इसके पहले हम लोग वाल लेबुल में क्या पड़े अस्ट्रालों पिथागस पड़े एजिप्ट पितागस और बी कितना सारा जो जैसे कि हमो 无 Brad में प्रस्तरव्यूग और मेड़ल प्रस्तर्यूग उसके बाद जू интерес को लेकर क्याइशन हुआ था तो उसके बारे में भी हम लोग कुछ-कुछ जान गए तो फिर हम लोग अभी देखते हैं यहाँ पे दे सीम तो पॉजेस सम होमी निट फीचर्स दो डे री प्रेजन एप्स तो यह लोग कैसे दिख रहे थे मालूम है ना अप्स जैसे री प्रेजन कर रहे थे उनका जो हमी निट फीचर्स था जैसे कि एप्स के जैसे चीज प्रेजन हो रहा था रामा पिथागस फीमेल बट बोथ बिलॉँग तू दो नों एक ग्रूप से बिलॉँग करते थे बट रामा पिथा जो था ओधा ओ जो स्पेसिस था उस मेल सपेसिस था था तो एक रप्रेसेन्टेटिटीफ अब इस ग्रूप पाउंड इन ग्रीस इस डेटेट अराउंड 10 million years ग्रूप इस ग्रूप के मनें इस रिलेटेट के जो फसिल थे और जो स्पेसिस थे ओमिला था ग्रीस में मिला था बट टें मिलियन स्यर्स बाला दिक रहा था तो यह जो है वह बहुत कामेज का है जैसे कि 10 million years के पहले इसमें दिख रहा था तो यहां पर मिला था दिस में भी एक ग्राउंड फर डेटिंग रामा पिथागस शिवा पिथागस बट इस स्कूल्स और कंसिडर 2.2 million years old तो यह तू सारी यह होता है यह दिख रहा था कब 10 million years ago दिख रहा था लेकिन यह दिख रहा था 2.2 million years old बट इससे पता चल रहा है कि लेकिन दोनों एक ही ग्रूप से बिलॉंग कर रहे थे जो कि आउटसाइट इंडिया में मिला था 10 years old दिख रहा था यह लेकिन 10 million years old दिख रहा था यह 2.2 million years old दिख रहा था जो कि हमारे इंडिया में मिला था ठी कंप्लीट हो मी निट स्कूल वाज डिसकवरड इन 1982 एक नेट के एकजाम में पड़ा है जब आप लोग जब लोग जब क्वेश्चिन देखेंगे जब प्रिभियस क्वेश्चिन देखेंगे उप प्रिभियस क्वेश्चिन जब उठाएंगे तो उसमें जरूर आपको एक व को मिला था हो नीट्वोड एंपளः मीला से मिला था नम हतनुरा से मिला यह एक्जा में पड़ा है और हतनुरा कहां परेश में पड़ेगा कि अग्जांमे आपके प्रेस्ट और कभन डिसकोबर रहं था था patrol स्कूर्ड वांट होम इरक्टुस एंडिर इस変 यह त Advisor विर्ली हो काई Homosapien नहीं बाद मैं इसको Homosapien बोल गया दरी मेंस फूल फ्लेस्ट मोडन म्यान कॉल होमसाफियान सपियन अन्साफियन अन्साफियन यह बीन रिपोर्टेड फॉम स्री लंका दौफाइड प्लेस इस फाहियन देखो देखो इसको मार्क करो अच्छे से देखो इसको मार के जी एक नवि लागा गेडाए देंस अप फूल फ्लेस डाउमन जो अभी के स्री लंका में कि अपरी के इसका मतलब है होमो साफियन सापियन कॉन सा टाम में डेवलॉप हुआ था कब मिला था कि अपर पालियोलिथिक एज में मिला था और फिर कब ट्रेसेबल उसका टाइम पिरेट क्या है पिर कहां मिला था साउधन आफ्रीका में मिला था मतलब यह वाल बेसिस में है ठीक है यह वाल वाला है तो हम लोग यह जो देख रहे हैं इंडिया वाला देख रहे हैं यह इंडिया में मिला था इंडिया में जो कुछ मिला था कौन सा वह आफ्रीका में मिला था यह कहां पे म में मिला था फाहियन कहां पे स्रिलंका में है तो फाहियन केप सीम्स टू बी अर्लियेस्ट अपर पालियलिथिक साइट इंडर इंडियन सब कंटिनेंट देखो ए जो आरेस सर्मा का बुक है इसको जब आप पड़ोगे अच्छे से तो इसमें बहुत सारा चीज बहुत सारा आपको समझना पड़ेगा उसको डीपली समझना पड़ेगा देखो यहीं पर और एक आंसर निकल रहा है देखो कैसे निकल रहा है यहां दब फाहियन केप सीम्स टू बी अर्लियेस्ट ऑपर पालियलिथिक साइट इंडर इंडियन सब कंटिनेंट देखो वहां पर आफ्र पीरेड में यह भी बोला जाता है जो इंडिया का पहला फाहियन जो है पहला साइट जो की ऑपर पालियलिथिक का ही साइट है देखो आंसर कैसे आ रहा है यहीं पर है वह चीज लेकिन हम लोग को ठीक से समझना पड़ेगा और डीपली जाना पड़ेगा उसके अंदर तो पालियलिथिक ऐसी इस डिबाइड इंट इंट आपको पता होगा तो यह पहला है अरली और लोयर पालियलिथिक विएडल पालियुर्थिक और बहुत साइरा बुख tribes में ज्यक्षेटेट और कुछ कुछ ऐसा भी है जो कि आydश के लिए जेनरल स्टाडिस के लिए जो भु पिरेड है 600,000 to 150,000 तक है मेडिल पालियलिथिक है 150,000 से लेके 35,000 तक है फिर 35,000 से लेके 10,000 तक है तो इसको हम लोग ही ज्यादा बिलीब करेंगे और ज्यादा सही मानेंगे तो फिर देखते हैं जो बोरी था बोरी बोरी इन महरास्ट्रा और इस साइड इस जो जब एक्छाम में ऐसा पर एक कल दो और बोरी और महराश्ट्र में है फीर आहां देखो से लोग करिलिश वियो न फॉट्तन फ्रक्रदीस अंड supports और टीजर्ट एरिया ओफ डिड्वान इन राजस्तान ऐसे पठट्त्रृ डिड्वान इन्वस्त्रेश्थार्ट यूथ पीरेट से बिलोग करता है लोने लोय यार पले लेए थी तो पहला है लोटें प्लेले दी उसके पाफर फर देखो एह है चिरीग की नभेश इन महारस्ट्रा एक हमें पाड़ीगा कि कौन कौन सा यकर जागे से बिलॉघ करता है हो है महारश्ट्र हाज इल्डेड आज मेनी 200 टूल्स सरी 2000 टूल्स दिखा रहा है फिर देखो नागर्जुन कोंडा यह तो मत पता है हमको अभी भी नागर्जुन कोंडा इन अंद्रप्रदेश दा केप संड रॉक सेल्टर सब भीमबेट का नियर भोपाल सो फीचर सब लोयर टेडिक बारे में बूल रहा है तो लोयर पालियालितिक यूज हैंड एक्सस कलेवर्स मिडल पाले अलिती sn LGBT basedmernוס अ website UH university Central강 you said applies with pass tääll hoppers ए फ्लेक्स इन्डेस्ट्री द प्रिंसिपल डूल कमप्राइस इसका जो जो यह ता फ्लेक इंडरस्ट्री का जो यह था जो टूल सब ता उटूलस को बोला जाताँ था भलेटस पॉइंञ्ट्स पोडर स्कापर सबपर तरह और मेड और फ्लेक्स फिर क्या देखते हैं यहां पे देखो और एक मज़ा वाला चीछ देखो कि यह यहां पे फलेक इंडेस्ट्री है जो मीडिल पाल्यो लिथीक में जो अक्षिस साता है क्लेभर चापर साता में जहीं लेकिन इसको बोलते हैं फ्लेक इंडेस्ट्री ठीक है और जो अपर पालेलिथिक को बोलते हैं फ्लिंट इंडेस्ट्री याद रखना फ्लिंट इंडेस्ट्री तो इसको बोलते हैं इसमें कितना सारा साइट्स दिख रहा है पालेलिथिक फेस में जो अपर पालेलिथिक में 5 566 साइट्स ठीक है उसके बाद देखें केप संड रॉक सेल्टर्स पर यूज बाई हुमान बींग सी अपर पालियोलिथिक फेस हाज हब बीन डिस्कवर्ड आड भिंबेट का 45 किलोमेटर साउत अब भोपल जो भोपल के 45 किलोमेटर दूर में कुछ केप संसेल्टर्स जो की पालियोलिथिक में यूज हुआ था तो मिल रहा है डिस्कवर हो रहा है भिंबेट का से तो भिंबेट का 45 किलोमेटर साउत अब भोपल में उपस्तित है तो दीज वेयर डिसकेशन पालियोलिथिक एस प्रिहिस्टोरिक पीडियट फ्रम आरे सर्मा बुक आई होब इस है आरे सर्मा बुक के बारे में आप लोग सुने होगे और कभी कभी हम लोगों पढ़ने को टाइम नहीं मिलता बट इस वीडियो से जब लोग वीडियो देखेंगे वीडियो में बहुत अच्छे से डिसकस हुआ है तो हम लोग इससे भी नोर्स बना सकते हैं और पढ़ सक के लिए फिर नेक्स्ट वीडियो हमारा आ रहा है मेश्योलिटिक एस के उपर वो भी आरे सर्मा के बुक से थैंक्यू पर वाचिंग मैं वीडियो थैंक्यू